हेलो फ्रेंड्स, मैं ज्योति हूँ और आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल EXAM HERE पर स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में जैसा कि हम सबको पता है कि हमने MPSC 1 की जो बुक है, जो कि हमारा है भारत और विश्व, India and The World, इस बुक का दो चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, अगर आप लोगों ने मेरी वो वीडियोस नहीं देखी है तो उनके link मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से जाकर जो है आप मेरी उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो दो चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है, आज हम तीसरे चैप्टर की बात करेंगे जो कि है भारतीय विदेश नीति के निर्धारक, विदेश नीति के उद्देश्य और उसके निर्धारक तत्व। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हम आज की अपनी ये वीडियो। आज हम देखेंगे कि भारत की जो विदेश नीति है उसके निर्माण के उद्देश्य क्या है, क्यों भारत की विदेश नीति बनाई जाती है और इस नीति के निर्माण के निर्धारक तत्व कौन-कौन से हैं। किसी भी राष्ट्र की वैदेशिक नीति के निर्माण में उस राष्ट्र की राष्ट्रीय संस्कृति, इतिहास, राजनैतिक व्यवस्था, राज्य में रहने वाले नागरिकों का व्यवहार, रहन-सहन और परिवेश, राज्य की प्राकृतिक सीमा व संसाधन, सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था का योगदान होता है। तो ये जो सारी चीज़ें बताई है, ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारे जो तत्व है, वो किसी भी राष्ट्र की जो वैदेशिक नीति होती है उसके निर्माण में जो है योगदान देती है। इसी प्रकार भारत की वैदेशिक नीति के निर्माण में यहाँ की जो सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, राजनीतिक, इसके अलावा परंपरागत मूल्यों के जो आधार हैं, इन्होंने आज़ादी के बाद अपनी वैदेशिक नीति का निर्माण किया। जब भारत स्वतंत्र हुआ तब भारत ने अपनी विदेश नीति किन-किन तत्वों के आधार पर विदेश नीति का निर्माण किया, वो है सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, राजनीतिक, इसके अलावा जो परंपरागत हमारे मूल्य थे इनके आधार पर जो है अपनी विदेश नीति का निर्माण किया, जिसके कुछ उद्देश्य थे और कुछ लक्ष्य थे। अब हम जानेंगे कि जो भारत की विदेश नीति है इसके निर्माण के उद्देश्य क्या था। ठीक है, अगर हम कोई भी काम करते हैं तो काम करने से पहले हमारा कोई उद्देश्य होता है, बिना उद्देश्य के कोई काम नहीं होता। तो कोई भी काम करने से पहले जैसे कोई उद्देश्य होता है, वैसे ही भारत की या फिर किसी राष्ट्र की विदेश नीति के निर्माण से पहले भी कुछ उद्देश्य और लक्ष्य जो है निर्धारित किए जाते हैं। स्वतंत्रता संग्राम के समय से ही भारत के नेताओं ने भारत की वैदेशिक नीति का सिद्धांत और उद्देश्य निश्चित कर लिए थे और स्वतंत्रता के बाद वैदेशिक नीति के अंतर्गत जो हमारे नेतागण थे उन्होंने आज़ादी से पहले ही विदेश नीति निर्माण से रिलेटेड जो उद्देश्य और लक्ष्य थे वो निर्धारित कर लिए थे। और जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ तो स्वतंत्रता के बाद अपना जो विदेश नीति है, विदेश नीति के अंतर्गत जो हमने सिद्धांत और लक्ष्य जो तय किए थे उसी के आधार पर जो है विदेश नीति बनाया गया। भारत की वैदेशिक नीति का मुख्य लक्ष्य राष्ट्रीय हितों की रक्षा के लिए राजनीतिक स्वतंत्रता। भारत की जो वैदेशिक नीति है इसका मुख्य लक्ष्य क्या था? इसका मुख्य लक्ष्य था जो हमारे राष्ट्रीय हित है इसकी रक्षा के लिए राजनीतिक स्वतंत्रता और बाह्य सुरक्षा में वृद्धि करना था। भारत लंबे समय से पराधीनता का जीवन जीने और औपनिवेशिक शासन के द्वारा शोषित होने के बाद, जैसे हम सबको पता है कि आज़ादी से पहले हम सब, मतलब जो भारत था वो ब्रिटिशर्स का गुलाम था, ब्रिटिशर्स का यहाँ पर राज चलता था, ठीक है। और जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने भारतीयों पर जो है बहुत ज़्यादा अत्याचार किया, ठीक है, उनका बहुत ज़्यादा शोषण किया। तो जो भारत है इसी शोषण से जो है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था। तो इस लंबे टाइम पीरियड में जो है अपना जब वो पराधीन था उसी टाइम पीरियड के दौरान औपनिवेशिक या फिर हम कह सकते हैं जो साम्राज्यवाद है इसका क्या नुकसान होता है, ठीक है, इसके बारे में जो है उनको सारी चीज़ें पता चल चुकी थी, इनको एक्सपीरियंस हो गया था। इसीलिए जब भारत आज़ाद हुआ तब उसके समक्ष बहुत सारी समस्या थी कि जो अपनी स्वतंत्रता है, जो हमें स्वतंत्रता मिली है, इसको कैसे कायम रखा जाए, या फिर विदेशी के साथ अपने अस्तित्व के संबंध में, मतलब जो विदेशी विदेशी है उनसे जो है अपने अस्तित्व को किस प्रकार से बचा के रखा जाए, उनसे संबंध स्थापित करने से पहले कहीं कोई समझौता तो नहीं करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें जो है उनको सोचना पड़ा हमारे नेताओं को, उनके सामने जो है ये सारी प्रॉब्लम्स थी। किसी भी राष्ट्र को ये अवसर ना दे कि वह राष्ट्र उसके आंतरिक और बाह्य व्यवहार को नियंत्रित और निर्देशित करे। जो हमारे नेतागण थे उनको ये समस्या थी कि कहीं कोई अन्य देश जो है फिर से भारत में ना आ जाए और आकर भारत के जो आंतरिक व्यवस्था है इस पर जो है हस्तक्षेप ना करने लगे। भारत की वैदेशिक नीति राष्ट्रीय सुरक्षा को बनाए रखने के साथ साथ विश्व स्तर पर संयुक्त रूप से दूसरे राष्ट्र के साथ मिलकर अन्य राष्ट्र की सुरक्षा को भी अपने आप में समेट लेता है। जो भारत की विदेश नीति है वो क्या करता है, सिर्फ अपने राष्ट्र की सुरक्षा को ही बनाए नहीं रखना चाहता, इसके अलावा विश्व के जो विभिन्न देश थे उनके साथ मिलकर जो है आस पड़ोस के जितने भी देश हैं उनके साथ मिलकर काम करना, इसके अलावा जो राष्ट्र उस टाइम पे पराधीन थे उनको जो है स्वतंत्रता दिलाना, ठीक है, और उनकी सुरक्षा के बारे में सोचना, ये विदेश नीति में जो है समेट लिया था।
या फिर हम ये कह सकते हैं कि भारत की विदेश नीति का मूल तत्व ये नहीं कि ये केवल अपने राष्ट्र की रक्षा करे और दूसरे राष्ट्र को असुरक्षित रहने के लिए जो है बाध्य छोड़। भारत की हमेशा ये नीति नहीं रही है कि यह विश्व के सभी राष्ट्रों के साथ सहयोगात्मक भावना के आधार पर मित्रतापूर्ण संबंध स्थापित करे। जो भारत है वो स्टार्टिंग से ही विश्व के जो अन्य देश है सभी देशों के साथ जो है मित्रतापूर्ण संबंध स्थापित करना चाहता था और ख़ासकर जो इसके पड़ोसी राज्य है इनके साथ जो है मित्रतापूर्वक संबंध स्थापित करके, सहयोगात्मक भावना का विकास करके और प्रेमपूर्ण जो है आचरण, मतलब इनके साथ जो है अच्छे से व्यवहार करके विश्व में जो है शांति स्थापित करने के हक में था। अगर हम संक्षेप में बात करें तो भारत की वैदेशिक नीति का मूल तत्व जहाँ एक तरफ सहयोग, मित्रता और प्रेम के बंधन पर टिका है, वहीं दूसरी तरफ वैदेशिक नीति के अंतर्गत यह विश्व शांति को स्थापित करने की कोशिश करता है। भारत लंबे समय तक ब्रिटिश साम्राज्यवाद का जो है अंग रहा और उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ। पहले ही साम्राज्यवाद के कलंक को इस दुनिया से ही समाप्त करने का मतलब जो भारत है उसने अपनी स्वतंत्रता से पहले ही ये डिसाइड कर लिया था कि ये जो साम्राज्यवाद है ये या फिर उपनिवेशवाद है ये अच्छी चीज़ नहीं है, इससे जो है किसी भी देश का भला नहीं होता है, इससे जो है लोगों का, उस देश के लोगों का जो जिनका, जिन पर जो है राज किया जा रहा है वो देश, उस देश का जो है शोषण होता है और ये साम्राज्यवाद का जो कलंक है इसको जो है दुनिया में नहीं रहना चाहिए, इसका जो है समापन होना चाहिए। तो ये जो उद्देश्य है भारत ने अपनी स्वतंत्रता से पहले ही बना लिया था और स्वतंत्रता के बाद इस कलंक को दूर करने के लिए ही प्रयत्नशील रहा। इसीलिए भारत की वैदेशिक नीति के मूल तत्व के रूप में रंगवाद, साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद की समाप्ति का लक्ष्य रहा। भारत की वैदेशिक नीति के अंतर्गत ये तत्व निहित रहा है कि वह राष्ट्रों की संप्रभुता, अखंडता और स्वतंत्रता का सम्मान करे। जो भारत की विदेश नीति है इसमें ये तत्व तो रहा ही है कि सभी राष्ट्रों की जो संप्रभुता है, अखंडता है और स्वतंत्रता है इसका वो सम्मान करेगा। इसके अलावा सभी राष्ट्रों की समान अधिकार की प्राप्ति में जो है सहयोग देगा और बिना किसी भेदभाव किए सभी राष्ट्रों को जो है समान अधिकार की श्रेणी में जो है प्रतिष्ठित करेगा। भारत की वैदेशिक नीति का मूल उद्देश्य यह रहा है कि पराधीन राष्ट्रों को स्वतंत्र किया जाए, आर्थिक क्षेत्र में उन्हें सहयोग देकर विकास के लिए जो है प्रोत्साहित किया जाए। इसीलिए भारतीय वैदेशिक नीति औद्योगिक क्षेत्र में विकसित विभिन्न राष्ट्रों के साथ जो है मधुर संबंध स्थापित कर रही है। भारतीय वैदेशिक नीति का उद्देश्य और लक्ष्य विदेशी सहयोग के द्वारा अपने ही राष्ट्र की उन्नति और खुद ही संपन्नता प्राप्त करना नहीं है, बल्कि जो नव स्वतंत्र राष्ट्र है उनका भी आर्थिक विकास और गरीबी से मुक्ति दिलाना तथा न्याय संगत आर्थिक सामाजिक व्यवस्था की स्थापना करना भी रहा है। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारा टॉपिक। आई होप कि आपको जो है समझ में आ गया होगा। जो बाकी का थोड़ा जो पार्ट रह रहा है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आई होप कि जो आपको मेरा जो पढ़ाया हुआ टॉपिक है ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई कर दूँगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। और आपने अगर मेरी पहली वाली जो वीडियोस है वो नहीं देखी है तो उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से मेरी उन वीडियोस को देख सकते हैं। आपने मेरी वीडियो यहाँ तक देखी, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।